छात्राओं, अभी पिछले वीडियो में हम लोग उपेंद्रनाथ अश्क के संबंध में चर्चा करने के पश्चात उपेंद्रनाथ अश्क द्वारा रचित एकांकी नया पुराना के संबंध में चर्चा कर रहे थे, जो आपके पाठ्यक्रम में संकलित है। उस पर चर्चा करते हुए हमने देखा कि किस तरह से इस एकांकी के पात्र देवदत्त, रविदत्त, देवदत्त की पत्नी, लिली की माँ आदि के माध्यम से लेखक ने जो ईमानदारी और बेईमानी, आदर्श और यथार्थ के द्वंद्व को उभारा है। स्वार्थपरता, परोपकार की भावना, इनके पारस्परिक द्वंद्व को, आदर्श और यथार्थ के द्वंद्व को, ईमानदारी और बेईमानी के द्वंद्व को लेखक ने बखूबी प्रस्तुत किया है। हमने बात की थी कि एकांकी का प्रारंभ ही रविदत्त और देवदत्त के परस्पर संवादों के माध्यम से, जिनमें यह द्वंद्व बखूबी उभर कर आता है कि देवदत्त जो कि लिली की माँ ने उसके पास जो जेवर अमानत के तौर पर रखे हैं, साठ हजार रुपए के जेवर हैं, अमानत के तौर पर रखे हैं, वह उनकी पूरी तरह से रक्षा करना चाहता है और लिली की माँ को वो ज्यों के त्यों उन जेवरों को लौटा देना चाहता है। देवदत्त का मित्र रविदत्त जो कि अपने स्वार्थ के चलते अपनी पत्नी को देने के लिए एक रानी हार उन जेवरों में से जिसने लिया था, वह क्योंकि लौटाना नहीं चाहता, इसलिए बार-बार देवदत्त को सलाह देता है कि यह जेवर लौटाने की आवश्यकता नहीं है। आजकल, आज के समय में कौन इस प्रकार से किसी का माल वापस लौटाता है। यहाँ इन दो पात्रों के इन परस्पर संवादों के माध्यम से लेखक यह प्रश्न उठाना चाहते हैं कि आधुनिकता के इस दौर में क्या यह ईमानदारी मात्र एक ढोंग प्रतीत होती है? क्या आधुनिकता के इस दौर में यथार्थ गंदा ही होगा? क्या आधुनिकता के इस दौर में बेईमानी ही यथार्थ होगी? क्या ईमानदारी, अच्छाई, आदर्श ये यथार्थ रूप में हमें देखने को नहीं मिल सकते? यथार्थवाद का तात्पर्य केवल गंदा और कड़वा ही होगा। यथार्थवाद का मतलब क्या केवल जीवन की गंदगी को या कड़वी सच्चाइयों को सामने रखना ही है? ये इस प्रकार के सवालों को लेखक ने इस एकांकी के माध्यम से उठाया है। हम फिर आते हैं एकांकी के प्रारंभ में ही, जहां से वो द्वंद्व उत्पन्न होता है।
दोनों पात्र रविदत्त और देवदत्त। देवदत्त जो आदर्श ईमानदार शिक्षक है, जिस पर विश्वास करके लिली की मां ने उसके पास जेवर रखवाए हैं। रविदत्त जो कि अपनी पत्नी को भेंट देने के लिए रानी हार उसमें से ले चुका है, लेकिन देवदत्त एक ऐसा आदर्शवादी चरित्र है जो उस अमानत में अमानत में खयानत करना नहीं चाहता, इसलिए वो रानी हार भी कुछ दिन के लिए जब दिया गया है तो उसने लिली की मां से इजाजत लेकर, अनुमति लेकर उसके बाद वो रानी हार उसे दिया है और वो उसे बार-बार मांगता है। और इतना ही नहीं, वो इतना आदर्शवादी चरित्र है कि बाद में भी किसी तरह से अपनी पत्नी की मदद से वो रानी हार चाहे उसे चुराना पड़े, लेकिन चुरा करके वापस लेता है और लिली की माँ को बुलाकर यह कहते हुए लौटाता है कि मेरे मन में ही मैल आने लग गया, मुझसे ही ये जेवर नहीं बच पाएंगे, इसलिए मैं चाहता हूं कि तुम अपने जेवर वापस ले लो। इतना आदर्श, इतनी ईमानदारी, इतनी उच्चता नहीं। अंत में, एकांकी के अंत में जो पात्र एक बैठा हुआ इस तरह से दिखाया गया है कि लोग नाटक खेल रहे हैं और वो देख रहा है बैठा हुआ कि क्या यह वास्तव में एक यथार्थवादी चरित्र है और यथार्थवादी नाटक है, तो वो कहता है नहीं नहीं, यह यथार्थ नहीं है। यहाँ लेखक सवाल उठाता है, सवाल छोड़ता है हमारे लिए, हमें सोचने को मजबूर करता है कि क्या जो कड़वा होगा, जो गंदा होगा, जो असत्य होगा, जहां बेईमानी होगी, जहां भ्रष्टाचार होगा, क्या वही आधुनिक परिप्रेक्ष्य में यथार्थ कहा जाएगा? क्या सच्चाई, ईमानदारी, विश्वास, भरोसा, ये आदर्श जो हैं ये यथार्थ नहीं बन सकते? यदि ऐसा कोई व्यक्ति है तो ये जो आदर्श हैं वो भी तो यथार्थ में परिणत हो सकते, यथार्थ रूप में सामने आ सकते हैं। ऐसे सवाल लेखक ने इस एकांकी में उठाए हैं। तो मित्र रविदत्त उसे अपनी पत्नी के लिए देवचंद से रानी हार मांग लेता है, किंतु देवचंद बिना लिली की मां से पूछे हार नहीं देता। लिली की मां को देवचंद पर विश्वास है, पर देवचंद की पत्नी उन दोनों के संबंधों को लेकर उस पर शक करती है। यहाँ पर एक थोड़ा सा जो पति पत्नी के संबंध में परस्पर द्वंद्व है उसे भी लेखक ने उभारा है। देवचंद पर रविदत्त से रानी हार वापस मांगता है तो रविदत्त उसे सलाह देता है वह गहने लौटाए नहीं, खुद खा जाए।
पर देवचंद का मन इसे स्वीकार नहीं कर पाता। वह अपनी पत्नी की मदद से रविदत्त की पत्नी से रानी हार ले लेता है। वह सारे गहने वापस करने के लिए लिली की माँ को बुलाता है। वह यह भी बहाने बनाता है कि उसका खुद का मन बेईमान है, गहने लौटा देता है। वहीं लेखक चुपचाप बैठे व्यक्ति के माध्यम से सवाल उठाता है। लेखक ने एक योजना की है रंगमंच पर ही कि एक और एक व्यक्ति चुपचाप बैठा है, जैसे वह दर्शक बनकर इस नाटक को देख रहा है। तो वह व्यक्ति सवाल उठाता है कि नाटक तो यथार्थवादी नहीं है, क्योंकि आज के जमाने में यह ईमानदारी आडंबर लगती है। आज का यथार्थ तो बेईमानी है, आज का यथार्थ भ्रष्टाचार है, आज का यथार्थ जीवन में असत्य है, आज का यथार्थ भरोसे का टूटना है। यह जहाँ भरोसा है, भरोसे की जीत है, जहाँ ईमानदारी है, जहाँ सच्चाई है, जहाँ अमानत की रक्षा करते हुए देवीचंद परेशान भी है और उसे उस अमानत को लौटाता है और लौटाते समय भी उसका आरोप खुद पर ही लेता है, भले ही वो मिथ्या हो, किसी और को बुराई नहीं देता, खुद बुराई लेता है। ये सब ढोंग प्रतीत होते हैं, क्योंकि हमें हमारे आसपास का जो यथार्थ है वो बहुत ही गंदला और कड़वा दिखाई देता है, बहुत ही गंदगी भरा दिखाई देता है। इसलिए यदि यह स्थिति देखने को मिलती है तो वह ईमानदारी ढोंग लगने लगती है। आधुनिकता का तकाजा तो यही है कि हाथ में आया माल हजम कर लिया जाए, पर क्या जीवन इस यथार्थ से कुछ उन्नत हो पाएगा? अश्क जी यही सवाल छोड़ देते हैं। पुराने मूल्यों को बलि देकर नए का स्वीकार क्या अर्थ रखता है? एकांकी बहुत रोचक और संवेदनापूर्ण, संदेशपूर्ण है। हम आइए इस एकांकी को भी थोड़ा सा देख लेते हैं, इसके मुख्य अंशों को देख लेते हैं। हाँ जी, देखिए इसमें जो पात्र आ रहे हैं, क्षमा करिए मैं पहले देवदत्त बोल रही थी, देवचंद है इसके नायक का नाम। आ, देवचंद है, प्रतिभा देवचंद की पत्नी है, रविदत्त है, भाभी रविदत्त की पत्नी, कमल और अचल बैठा रहने वाला व्यक्ति, एक व्यक्ति अचल बैठा रहने वाला। ये एक विशेष योजना इन्होंने की है। नया पुराना शीर्षक के बारे में हम चर्चा कर चुके हैं। अचल बैठा रहने वाला व्यक्ति जो है वो योजना इस प्रकार से की गई है कि कुछ लोग हैं वो एक यथार्थवादी नाटक खेलना चाहते हैं, यथार्थवादी नाटक बना रहे हैं, तो मानो इस घटनाक्रम को वो देख रहा है बैठा हुआ और वह उस पर फिर टिप्पणी करता है कि ये नाटक उसके सामने हो रहा है, उस पर फिर उस व्यक्ति की टिप्पणी आ रही है, वो दर्शक है उसका।
अब देखिए, रंगमंचीय योजना भी उन्होंने की है, जिस कमरे में पर्दा उठता है उसमें दाएँ बाएँ दो दरवाजे हैं। दाईं दीवार का दरवाज़ा काफ़ी परे है, मकान के बाहर दूसरे हिस्से को जाता है। बाईं दीवार का दरवाज़ा परे कोने में है और एक छोटी सी कोठरी को जाता है। इस पर गहरे भूरिया रंग का पर्दा है, जिसका रंग प्रातः के धुंधलके में स्याह दिखाई देता है। सामने की दीवार में दो खिड़कियाँ हैं, जिसके किवाड़ों में शीशे लगे हुए हैं। दाईं ओर के दरवाजे के साथ परे को अंगीठी है। इस अंगीठी के परे एक अलमारी है, जिसका एक पट खुला है। इसमें करीने से रखे हुए कपड़ों की तहें साफ़ दिखाई दे रही हैं। बाईं दीवार में आनंद कोठरी की ओर जाने वाले दरवाजे के इस ओर अलमारी है, जिसमें ताला पड़ा है। पर्दा उठते समय कमरे में एक अव्यवस्था सी दिखाई देती है। अंगीठी की चीज़ें भी अस्त व्यस्त हैं। खूंटियों के कपड़े यूँ ही एक दूसरे के ऊपर टंगे हुए और फर्श पर भी एक दो कपड़े बेतरतीबी से पड़े दिखाई देते हैं। खिड़की के पास एक व्यक्ति आराम कुर्सी पर चुपचाप पड़ा है, चूँकि वह कोई हरकत नहीं करता और एक कोने पर अपेक्षाकृत अंधेरा है, इसलिए पहली बार देखने पर वह नज़र नहीं आता। दूसरी बार ध्यान से देखने पर मालूम होता है कि उसने पूरे कॉलर की कमीज और पतलून पहन रखी है। तिपाई के बाईं ओर देवचंद परेशान सा बैठा है। ज़ाहिर है उसने अभी तक स्नान आदि नहीं किया। रविदत्त यदि भी दुकान पर जाने के लिए तैयार है तो भी अभी तक उसने बाल नहीं बनाए। शायद उनके मध्य अचानक आरंभ हो जाने वाले कटु प्रसंग ने इस बा, बात का अवसर ही नहीं दिया। तो यहाँ परस्पर दोनों का वार्तालाप है, उसी से इस एकांकी का प्रारंभ होता है। तो समय साढ़े छह बजे सुबह और देवी देवचंद के मकान का कमरा, ये कमरा की व्यवस्था किस प्रकार की होगी वो संकेत भी दे दिए गए हैं। रविदत्त जो देवचंद का मित्र है, एक हाथ में शीशा दूसरे में कंघी थामे हुए जाने की तैयारी कर रहा है। सुबह का समय का संकेत मंच पर इसी प्रकार से दिया जाएगा कि सुबह सुबह कोई नहाकर निकला है और जाने के लिए तैयार हो रहा है और ये बिना नहाया धोया हुआ बैठा हुआ है। एक हाथ में शीशा दूसरे में कंघी थामे हुए मैं कहता हूँ दबा जाओ सब, फिर ऐसा अवसर हाथ ना आएगा। ये सलाह उसे दी जा रही है उस जेवर के लिए। आश्चर्य और क्रोध के साथ रवि बाल बनाना छोड़कर, तुम तो पागल हो, पचास साठ हजार के गहने कोई मामूली चीज नहीं, जीवन में ऐसा अवसर बार बार नहीं आते, फिर बाल बनाने लगता है। तो देखिए प्रारंभ एकांकी का है वो रविदत्त के संवाद से होता है, जहाँ पर वो उसे कहता है कि ये सारा पैसा, ये सारे जेवर तुम दबा जाओ। इसी द्वंद्व के साथ में इस एकांकी का विकास होता है। तैयार होते हुए बार बार वह समझाना चाहता है। देवचंद उसकी मानसिकता अलग प्रकार की है, वह यही कहता है यह तो धोखा है, कपट। दुनिया में कौन धोखा नहीं करता? बड़े बड़े साम्राज्य, बड़े बड़े राष्ट्र, बड़ी बड़ी संस्थाएँ, बड़े बड़े व्यापार, ये सब क्या छल कपट पर नहीं चलते?
तो आदमी छल कपट के द्वारा ही आज विकास करता है, छल कपट से ही आगे बढ़ता है। बड़े बड़े नेताओं और विजेताओं की सफलता की ख्याति की नींव क्या कपट और छल पर नहीं रखी गई? रात दिन तुम इस नरकीय स्कूल में झकझक करते हो। यहाँ पर हमें यह भी पता लग गया कि देवचंद है, वो विद्यालय में शिक्षक है। मेहनत करते हो, मरते हो, आँखें और दिमाग फोड़ते हो और इस सारे काम के बदले, श्रम के बदले तुम पाते क्या हो? इज़्ज़त और आराम की रोटी भी तुम्हें प्राप्त नहीं, ठीक तरह से खा पी भी तो नहीं सकते। मैं कहता हूँ, बस पी जाओ, दुनिया में धोखा वही है जो उसकी आँखों से छिपाया न जा सके। जब तक आँखों से छिप जाएगा तो वो धोखा नहीं कहलाता। प्रकट होने पर ही पता लगता है कि धोखा है। तो इसलिए चुपचाप इस पैसे को, इस जेवर को तुम हजम कर जाओ। हैरान है कि कौन सी बात सच्ची, कौन सी झूठ, लेकिन मन की आँख आत्मा की आँख। देवचंद है, वो एक आदर्शवादी चरित्र है और वो अपने मन और आत्मा की बात करता है। आत्मा की आँख, आत्मा से कौन सी बात छिपी हुई है? आत्मा को कैसे समझाऊँगा? कैसे आत्मा को तैयार करूँगा? यह बेईमानी करने के लिए। फिर बाल बनाना छोड़ता है। मन और आत्मा का ख्याल करने वाले सदैव पिछड़ी पंक्तियों में खड़े रहते हैं। निचली घाटियों में गिरे रहते हैं। आगे बढ़ना या ऊँचे उठना उनके भाग्य में नहीं। नहीं रविदत्त, यह अमानत में खयानत है। और देवचंद किसी भी प्रकार से अमानत में खयानत करना नहीं चाहता है। तो आज इस चर्चा को अभी यहीं विराम देते हैं। इसके आगे का एकांकी हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे।